नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आजकल घर बनाने के बाद घर को तोड़ने का कार्यक्रम जोरों शोरों से चल रहा है। जैसे कोई कुछ इस तरीके से plinth Beam को तोड़कर नीचे से गुफा बना दे रहा है, कुछ लोग plinth Beam को ऊपर से तोड़कर ही उसकी भूर्ती बना दे रहे हैं। तो चलिए आज के वीडियो में हम आपको प्रैक्टिकल तरीके से बताते हैं कि भाई साहब plinth Beam बनाने के बाद plinth Beam को तोड़कर कुछ इस तरीके से पानी का पाइप वगैरह निकालना सही है या फिर गलत। यदि गलत है तो कितना गलत है, इसका दुष्परिणाम आपको कितना भुगतना पड़ेगा, और यदि सही है तो इससे आपको कितना फायदा होगा। इस वीडियो में हम आपसे एक एक करके फुल इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से बस छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे आगे आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। तो सबसे पहले आप यहाँ की सिचुएशन को समझिए कि यहाँ पर हुआ क्या होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पूरा स्ट्रक्चर बन चुका है, plinth Beam भी बन चुकी है, कॉलम वगैरह भी बन चुके हैं। तो घर का कॉलम वगैरह बनने के बाद अगला काम घर के सीवर के लिए यानी कि घर के बाथरूम वगैरह के लिए पाइप निकालने का काम होना था। तो जब सीवेज और बाथरूम के पाइप को लगाने का टाइम आया तो किसी इंटेलिजेंट आदमी ने सलाह दी कि भाई साहब plinth Beam को तोड़कर उसके नीचे से यदि आप पाइप डालोगे ना तो बड़ा मजबूत पड़ेगा। एकदम से समझ लीजिए कि भाई साहब मजबूती का दूसरा नाम फिर कुछ नहीं होगा। किसी ने सलाह दी होगी और भाई साहब ने पूरी plinth Beam आप देख सकते हैं कि ऊपर से नीचे तक, आगे से पीछे तक, दाएं से बाएं तक तोड़ कर रख दी। और आप देख सकते हैं कि plinth Beam की थिकनेस यानी कि जो मोटाई 9-9 इंच की थी वो साला 2-2 इंच भी नहीं बची। तो ये काम बिल्कुल गलत है भाई साहब, आपको ऐसा नहीं करना है। यदि आप ऐसा कर रहे हो तो इससे अच्छा plinth Beam मत बनाइए, plinth Beam बनाने का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। आप सिंपली ईंटे का घर बना लीजिए, आपको कॉलम बनाने की भी ज़रूरत नहीं है। जब आपको ऐसा ही करना है कि बनाने के बाद उसमें तोड़ना है, उसमें गुफा बनानी है, उसको एकदम छिन्न भिन्न कर देना है, तो इससे अच्छा आप मत बनाइए। क्योंकि आप बनाने को तो कुछ भी घटिया तरीके से बना लोगे, लेकिन कल को भूकंप आया, इस समय भूकंप लगभग ऑल इंडिया में कहीं पर भी अछूता नहीं है, हर जगह थोड़ा बहुत आ रहा है। मान लीजिए कल को बड़ा भूकंप आया तो उस सिचुएशन में यदि आपकी plinth Beam फेल कर गई तो भाई साहब उसी में दब के ना राम नाम सत्य हो जाएगा, मतलब कुछ बचेगा नहीं, ये समझ लीजिए। थोड़ा आप इससे भी समझिए कि मान लीजिए ये plinth Beam है, इसको मैंने तोड़ा फिर इसको जोड़ दिया। अब इस पर जब दोबारा लोड आएगा और लोड जब इसकी सहनशीलता से ज़्यादा होगा तो उस सिचुएशन में ये वहीं से टूटेगी जहां पर आपने जोड़ लगाया हुआ है। तो यदि आप सोच रहे होगे कि भाई साहब पाइप लगाने के बाद हम एकदम मस्त नंबर एक का मसाला बना के इसको जोड़ देंगे, तो जोड़ने ओड़ने कोई मतलब नहीं रह जाता भाई साहब। एक बार जो बनना होता है वो बन जाता है, जो एक बार में बनता है वो एकदम लोहा लाट बनता है, यानी कि उसमें बहुत ही ज़्यादा मजबूती होती है। और उसके बाद जब आप कुछ इस तरीके से तोड़ के उसमें पाइप घुसेड़ के फिर मसाला डालोगे ना, तो वो किसी काम का नहीं रह जाएगा, उसकी मजबूती पूरी तरह से नष्ट हो जाएगी। तो ऐसी गलती आपको नहीं करनी है। तो यहाँ पे क्वेश्चन उठता है कि भाई साहब यदि हमें कुछ इस तरीके से पानी का पाइप ले जाना है तो इसका सही process क्या है।
तो भाई साहब यदि हम इसके सही process की बात करें तो आप देख सकते हैं कि बाथरूम और पानी के पाइप को कुछ इस तरीके से आपको एक्सकेवेशन यानी कि खुदाई का काम करके उसके बाद plinth Beam के नीचे से ले जाना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तोड़ने में इतना टाइम लगा दिया गया, लेकिन थोड़ा सा भी दिमाग काम नहीं किया कि भाई साहब plinth Beam के नीचे से थोड़ी खुदाई करके फिर पाइप को plinth Beam के नीचे से ले जाया जाए तो भाई साहब ज़्यादा सही पड़ेगा। लेकिन नहीं, जब बर्बाद होना होता है तो यही सब होता है कि जो घटिया चीज़ें होती हैं वो अच्छी लगने लगती हैं। तो ये गलती आपको नहीं करनी है। आप जब भी पानी का पाइप या फिर बाथरूम का पाइप ले जा रहे हो तो आप कुछ इस तरीके से plinth Beam के नीचे से एक्सकेवेशन करके, खुदाई करके पानी का पाइप ले जाएंगे। ये बेस्ट तरीका है और ये बहुत ही डेंजरस खतरनाक तरीका है, ठीक है। आप इसके चक्कर में मत पड़िएगा। अगर कोई भी आपसे बार बार बोल रहा है कि भाई तोड़ के हम ले जाएंगे तो मना कर देना कि भाई साहब मैं आपकी सारी बात मान लूंगा, लेकिन ये बात मैं आपकी नहीं मानूंगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे आगे आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब भाइयों और बंधुओं को मिलती रहे। धन्यवाद।